जय श्री कृष्णा दोस्तों B.S sharma family में आपका स्वागत है।
दोस्तों, जिन भी बहनों को देखे अभी तक कोई संतान नहीं है या जिनको सिर्फ़ कन्या संतान हो रही है, अगर जन्माष्टमी के दिन एक वस्तु लाकर अपने कमरे में लगाते हैं, अपने बेडरूम में लगाते हैं तो निश्चित ही उनको मन वांछित संतान की प्राप्ति होती है। दोस्तों, जन्माष्टमी के दिन बहुत ही सर्वार्थ सिद्ध योग है। अगर आप मन वांछित संतान की इच्छा रखते हैं तो इस दिन आपको एक तस्वीर अवश्य ही लेके आनी है। आपको माता यशोदा के साथ बाल कृष्ण की फ़ोटो लेके आनी है, यानी आपको ऐसी तस्वीर लानी है जिसमें माता यशोदा के साथ भगवान कृष्ण की पिक्चर हो, बाल कृष्ण की। ऐसी फ़ोटो लेकर आए और साथ ही आपको देखिए तीन या पाँच मोर पंख अवश्य ही लेकर आने हैं और साथ ही आपको एक हरे रंग की बांसुरी भी अवश्य लेकर आनी है। दोस्तों, इस उपाय को आपको रात्रि के साढ़े ग्यारह बजे से साढ़े बारह बजे तक कर सकते हैं। आपको देखिए माँ यशोदा की जो तस्वीर लेकर आए हैं, उसके आगे आपको संतान गोपाल मंत्र का देवकी सुत गोविंद वासुदेव जगतपते देही में तनेयम कृष्णा त्वाहम शरणम गता। इस मंत्र का एक माला का जाप करें या ग्यारह या इक्कीस बार करें। अगर आप इस मंत्र का उच्चारण नहीं कर सकते हैं तो आप ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का ग्यारह इक्कीस बार उच्चारण करने के बाद आपको उस तस्वीर को अपने बेडरूम में लगाना है, अपने कमरे में लगाना है जहाँ पर आप सोते हैं, और ऐसी जगह पर लगाना है कि उठते बैठते वो तस्वीर आपको दिखनी चाहिए। यानी जब भी आप अपने बेडरूम में बैठे हैं, सो रहे हैं, तो आपको वो तस्वीर बिल्कुल आपके फ्रंट में लगा दें, जिससे आपको हर समय वो दिखती रहे। साथ ही दोस्तों, अगर आप मोर पंख भी लेके आए हैं, तीन या पांच मोर पंख लेकर आए और अपने बेड के बिल्कुल सिराने की तरफ उन मोर पंख को दीवार पे लगा देना है। अगर दोस्तों, अगर आप बांसुरी भी लेके आए हैं तो बांसुरी को आपको अपने बेड के नीचे यानी सिराने की तरफ रख देना है। निश्चित मानिए आपको मन वांछित संतान की प्राप्ति होगी। दोस्तों, जन्माष्टमी के दिन देखिए बहुत ही सर्वार्थ सिद्ध योग है। अगर आप संतान सुख की इच्छा रखते हैं या पुत्र संतान का चाहते हैं कि आपके घर में शीघ्र ही आगमन हो जाए, तो निश्चित ही आप ये उपाय करें। और साथ ही भगवान कृष्ण से प्रार्थना करें कि हे प्रभु, जिस प्रकार आपने माता यशोदा के यहाँ पुत्र के रूप में जन्म लिया, ऐसे ही हमें भी संतान सुख की प्राप्ति हो, पुत्र संतान की प्राप्ति हो। इस तरह से उनसे प्रार्थना अवश्य करें। और जन्माष्टमी के दिन ये उपाय करते हैं तो निश्चित ही आपको शीघ्र ही मन वांछित संतान की प्राप्ति होगी। दोस्तों, आप ये उपाय अवश्य करें, आपको मन वांछित संतान की प्राप्ति अवश्य ही होगी। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक अवश्य ही करें।